करीब 10 लाख से ऊपर लड़कियों को, महिलाओं को, बच्चों को, बुज़ुर्गों को और
एक Lady Singham एक पोस्ट पर रहते हुए इतने सारे काम एक साथ कैसे कर रही हैं?
कॉलेज बच्चों के साथ मिलकर अपने Delhi Police में एक पहला ऐसा ई टॉयलेट बनवाया। तो उन्होंने कहा कि कल सुबह आप GB Road की चौकी इंचार्ज रहेंगी।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari legends of nation के इस कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आप लोग जानते हैं कि हर बार हम एक ऐसे सेलिब्रिटी गेस्ट को लेकर आते हैं जो आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ एड ऑन आपको बेनिफिट देकर जाते हैं, क्योंकि अपने जीवन के अनुभव के आधार पर जब वो अपने जीवन का अनुभव आपके साथ शेयर करते हैं तो वह अनुभव कहीं ना कहीं आपके जीवन को नेक्स्ट लेवल ले जाने में हमेशा मदद करता है। आप लोगों ने सिंघम मूवी ज़रूर देखी होगी और अजय देवगन के किरदार को देखकर आपको बड़ा मज़ा आया होगा, लेकिन आज मैं मिलाने वाला हूँ आपको रियल लाइफ में Lady Singham. आज हमारे साथ में हैं दीदी सेठी साहब और kiran sethi जी, जो पूरे वर्ल्ड में Lady Singham के नाम से फेमस हैं। दीदी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है और मेरे सभी व्यूअर्स के लिए मैं आपका बहुत तहे दिल से welcome करता हूँ।
धन्यवाद।
मेरे साथ में है अमृत माहेश्वरी, जो आज युवाओं के लिए बहुत सारे प्रश्न पूछने वाले हैं दीदी से, क्योंकि मेरे जो प्रश्न रहेंगे वो अलग तरह के होंगे और जो युवा साथी प्रश्न पूछेंगे वो डिफरेंट रहेंगे। दीदी, सबसे पहला मेरा प्रश्न जो आपसे है कि जब आपने Delhi Police के बारे में सोचा, कई बार होता है ना कि लाइफ में बचपन में सबके सपने अलग होते हैं। जैसे मैं कहता था मैं तो फौजी बनना चाहता हूँ, कोई कहता है मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, कोई इंजीनियर बनना चाहता हूँ, लेकिन रियल लाइफ में जब जाते हैं ना तो सबका ट्रैक बदल जाते हैं।
बिल्कुल। जी।
तो आपने जब आप पढ़ाई कर रहे थे और आपने Delhi Police के बारे में सोचा कि मुझे तैयारी करनी है, Delhi Police में जाना है, तो कौन से ईयर की बात है, पहली बात तो ये। दूसरा, आप ये भी बताएं कि क्या चैलेंजेस आपके सामने आए पारिवारिक रूप में, सामाजिक रूप में, और जो रिलेटिव्स होते हैं, फ्रेंड सर्कल के लोग होते हैं, अरे यार लड़की होके पुलिस में जाएंगे, उसका एक्सपीरियंस आप ज़रूर शेयर करें, क्योंकि बहुत सारी युवा युवतियां हमारे कार्यक्रम को देखती हैं और वो भी चाहती हैं कि Delhi Police में आएँ या किसी सर्विसेज में आएँ, पर बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स को देखकर ना उनका मन कहीं ना कहीं रुक जाता है। ओवर टू you.
जी, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। सबसे पहले तो मैं सभी देखने वाले और सुनने वालों को जय हिंद कहना चाहूँगी और मुझे गर्व है कि मैं भारत में पैदा हुई और Delhi Police में भर्ती हुई। जिस तरह से बचपन में कई बार होता है कि हम सपने देखते हैं कि हम कुछ बने, मैंने ललकार पिक्चर देखी तो मेरा मन किया कि मैं आर्मी में जाके नर्स बनूं।
अच्छा।
तो क्योंकि वो फ़िल्मी बातें थी, कैसे बनना है, किस तरह से है, तो मैंने 1987 में Delhi Police ज्वाइन की, तो तब अ, लोग Delhi Police में नहीं भर्ती होना चाहते थे।
अच्छा, 1987 उस समय तो महिलाओं को पहले ये कहा था कि पहले जॉब ही करना बड़ा भारी होता था उनके लिए, और वो भी पुलिस में।
यस। हाँ, अगर आप जॉब करना भी चाहते हैं तो या तो आप बैंक में जाइए, टीचर बनिए और या नर्स बन जाइए।
हम्म,
तो मतलब ऐसी जॉब जो सुबह से शाम तक करने के बाद लड़कियां अपने घर आ सकें, तो वो जॉब पेरेंट्स जो हैं वो पसंद करते थे। मगर क्योंकि Delhi Police 24 घंटे की ड्यूटी रहती है, दिन और रात की ड्यूटी है, तो सबसे पहले अ, मेरे फैमिली मेंबर्स में मेरे मम्मी और पापा को कोई एतराज़ नहीं था, बल्कि उन्हें खुशी हुई कि आप Delhi Police में भर्ती हुई। बट कुछ समाज के लोग होते हैं कि क्यों Delhi Police में भर्ती करा दिया, Delhi Police तो मतलब लड़कियों के लिए फोर्स अच्छी नहीं है। तो उनके कई बार ताने सुनने को मिलते थे, बट मेरे मम्मी और पापा ने मुझे हमेशा सपोर्ट किया और उससे मेरे अंदर एक बोल्डनेस आई।
सपोर्ट किया आपको हमेशा।
तो जब मैं Delhi Police में भर्ती हुई तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, अपनी ट्रेनिंग के बाद मैंने कुछ सालों में मैं Delhi Police की अकेली ऐसी लड़की थी जो लड़कों को कमांडो कोर्स कराती थी।
अरे वाह!
तो मेरे लिए बड़ी प्राउड वाली मोमेंट थी और इसके लिए मैं श्रेय देना चाहती हूँ अपने गुरु श्री शिव कुमार कोहली सर को कि उन्होंने हमेशा हमें मोटिवेट किया और ये कहा कि लड़की आप एक एज ए जेंडर हो, बट कभी अपने आप को कमज़ोर नहीं समझो। जो एक लड़का कर सकता है, एक ड्यूटी दे सकता है या कंपटीशन में जैसे जाना है, जिस तरह से वो हमारी कंपटीशन भी लड़कों से करवाते थे ताकि जब हम वहाँ पे जाएं टूर्नामेंट में तो कभी अपने आप को कमज़ोर नहीं समझे।
हम्म, जी।
तो Delhi Police में भर्ती होने से मेरे में एक अलग से कॉन्फिडेंस आया। दुनिया तो कहते हैं कि दुनिया का काम है कहना, उनको कहने दो और उनकी परवाह नहीं करनी चाहिए।
<laughs> जी।
बट आप जिस फील्ड में जाएं उसमें ख़ास तौर पे बात है कि ईमानदारी और मेहनत की बहुत ज़रूरत होती है।
ग्रेट, ये तो बहुत अच्छी बात आपने बताई। और आपके बारे में मुझे एक और विशेष बात पता चली है। कहते हैं ना कि जब किसी की सरकारी नौकरी लग जाती है ना, तो वो समझते हैं कि भाई अब तो हम ऐसी पोस्ट पर आ गए हैं, ऐसे डिपार्टमेंट में आ गए हैं कि अब हमें आगे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
सरकारी नौकरी पाने के बाद आदमी अपने आप को फ्री मानता है।
<laughs>
पर मैं लगातार आपके बारे में जब स्टडी करने लगा और देखने लगा तो मुझे पता चला आप लगातार पढ़ रहे हैं और आज भी पढ़ रहे हैं और भविष्य में भी पढ़ते रहेंगे।
जी।
तो कौन-कौन सी डिग्रीज आपने की और कब-कब आपको लगा कि हाँ ठीक है पढ़ाई हो गई, अब चलो नेक्स्ट कुछ और करते हैं?
जी। देखिए, किसी की भी गवर्नमेंट जॉब लगती है तो वो सोचता है हाँ भाई मैं सेटिस्फाई हो गया हूँ, अब मेरी जॉब लग गई है, सुबह अपनी ड्यूटी के हिसाब से जाओ और शाम को अपनी वापस आ जाओ।
जी।
मगर मैंने आ, ऐसा नहीं किया। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने अब तक करीब 10 लाख से ऊपर लड़कियों को, महिलाओं को, बच्चों को, बुज़ुर्गों को और दिव्यांग बच्चों को ट्रेनिंग दे के एक रिकॉर्ड बनाया है।
जी, जो ट्रेनिंग दी किस चीज़ की, वो सेल्फ self-defense की ट्रेनिंग, ओके।
और self-defense की ट्रेनिंग दी और self-defense की ही ट्रेनिंग नहीं दी, मैंने उनको एरोबिक्स की ट्रेनिंग दी, योगा की ट्रेनिंग दी और जो मैं जिस विषयों में पढ़ाई करती रही हूँ उनकी भी मैंने जानकारी अपने आगे दी है। और जैसे मैं भर्ती हुई तो मैं ड्रिल इंस्ट्रक्टर बनी, तो मैंने वहाँ पे लड़कियों को मोटिवेट किया कि कभी भी मतलब कि आप ऐसा मत सोचें कि जिस ज्वाइन ड्यूटी को आपने ज्वाइन कर लिया वहीं कुछ अलग करके दिखाइए।
अच्छा।
और फिर मैं जब लड़कों को सिखाने लग गई तो मेरे अंदर एक अलग से कॉन्फिडेंस आया।
जी।
शुरू शुरू में मैं भी घबराई थी, बट मैंने जब देखा कि नहीं, अगर मैं इस तरह से घबराऊंगी तो मेरा आगे का जो लक्ष्य है वो कमज़ोर हो जाएगा।
जी।
और मैं इसके अलावा कि लड़कों को जब मैं कमांड देती थी तो नेचुरल है कि हमारे Delhi Police के जो जवान थे छः छः फुट के थे, और जब मैं उनको देखती थी और ट्रेनिंग कराती थी तो जब शुरू में मुझे लगा कि कहीं मुझे झिझक है, तो मैंने खुद स्कूलों में जा जाकर बच्चों को ट्रेनिंग देना शुरू किया।
ग्रेट।
तो जब मैं बच्चों को ट्रेनिंग देती थी तो फिर मैं उनको जो अपने Delhi Police के कांस्टेबल या ऐसा ही थे तो उनको उनको मैं स्टूडेंट ही समझती थी।
हाँ, बिल्कुल।
तो जब मेरे अंदर एक टीचर जैसी भावना आती थी तो तब मैं उनको अच्छी ट्रेनिंग दे पाती थी।
ग्रेट।
और इसके अलावा मैं अपनी, जैसे आपने कहा पढ़ाई, तो मैंने अपनी पढ़ाई को जारी रखा।
जी।
स्कूल, कॉलेज और कॉलेज के बाद मैंने जो लॉन्ग डिस्टेंस में आप अपनी घर रह के पढ़ाई कर सकते हैं, मैंने वो पढ़ाई की।
जी।
मैंने हिस्ट्री में एमए किया, योगा में एमए किया, मैंने ह्यूमन राइट्स में एमए किया और मास्टर सोशल वर्क किया, नेचुरोपैथी एंड योग मेडिटेशन में मैंने एमए किया और अब मैं मास्टर सोशल वर्क के बाद लॉ कर रही हूँ।
ग्रेट। लॉ कर रहे हैं, अच्छा क्या बात है।
जी, और लॉ का भी फर्स्ट सेमेस्टर है।
कई बार कई बार कहते हैं ना, मैंने मैं कई बार बच्चों को कहते हुए सुनता हूँ कि मेरी तो पढ़ाई पूरी हो गई। अरे पढ़ाई तो ऐसी ऐसी चीज़ है कि
नहीं नहीं,
कभी ऑन गोइंग प्रोसेस है, मतलब
आपके जीवन को जीवन
हाँ
हो भी नहीं सकते हैं।
समाप्त हो जाएगा तभी पढ़ाई समाप्त नहीं होगी, और आप इसका राइट एग्जाम्पल भी हैं।
हाँ, और मैंने ऐसे कई शॉर्ट कोर्स किए हैं, जैसे डिप्लोमा टाइप में मास्टर जर्नलिज्म भी मैंने किया हुआ है।
जी। अच्छा, ग्रेट।
हाँ, और मैं ब्रॉडकास्टिंग में भी एमए हूँ।
ग्रेट।
और ऑल इंडिया रेडियो में जैसे जो हम लेक्चर्स देते हैं या कोई अनाउंसमेंट करते हैं तो वो किस तरह से की जाती है, रेडियो कैसे वर्क करता है, तो मैंने उसकी जानकारी लेते हुए मैं पहले बैच में मैंने इसका एमए किया था।
जी।
और रही बात जैसे अमृत मेरे साथ है तो मुझे एक यंगनेस जैसी फीलिंग आती है।
जी।
तो जब मैं पढ़ाई करती हूँ तो मैं उन छोटे बच्चे जो मेरी एज से बहुत कम हैं, जब मैं उनके साथ बैठती हूँ तो मैं अपने आप को एज ए यंग और स्टूडेंट फील करती हूँ। तो इसलिए मेरे अंदर एक एनर्जी बनी रहती है और वो भी मुझे एज ए किरण करके ही बुलाते हैं, तो एक फ्रेंड सर्कल बनता है।
जी। जी। वैसे एक बात बताऊं दोस्तों आपको कि अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे ना, आप लिखिए Lady Singham और सर्च कीजिए कि Lady Singham पर लिखते ही किसका नाम आता है। You will got surprise, not only on Google, YouTube, Facebook, LinkedIn, Instagram, Wikipedia, सब जगह आपको भरमार इंफॉर्मेशन मिलेगी किरण दीदी के बारे में। एक बात मैं दीदी और पूछना चाहता हूँ कि ऐसा सोचा जाता है हमारे समाज में कि पुरुष प्रधान माना जाता है, और जब हम किसी पोस्ट पर होते हैं तो हमारे जूनियर भी होते हैं, और जो जूनियर है अगर वो एज में हमसे बड़ा और पुरुष है तो कई बार उसका आत्मसम्मान ना बड़ा मुश्किल से इस बात को स्वीकार करता है कि एक महिला मुझसे कम उम्र की, हो सकता है मुझसे ऑफिसर बड़ी है पर मुझे कमांड देगी।
जी। जी।
इस चीज़ को आप कैसे टैकल करते हैं, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि हाँ ये अपने मन में ऐसी फीलिंग लेके आ रहा है?
जी, जी, बिल्कुल। कई बार होता है कि आपको इन चीज़ों का सामना करना पड़ता है, तो वो यही बात तो है अपने में ख़ास कि हम उन्हें अपना बना लेते हैं, तो मैं उन्हें एक फैमिली एटमॉस्फेयर की तरह ट्रीट करती हूँ।
<laughs>
अगर वो मुझसे बड़े हैं तो उन्हें भाई साहब बोल दिया और मैं खुद ही उन्हें रिगार्ड देती हूँ, सर करके बोलती हूँ, तो उन्हें लगता है कि नहीं मैडम कोई सही बात बता रही हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और शुरू का जो उनका रवैया होता है वो धीरे-धीरे एक पारिवारिक बन जाता है और एक अपनापन आता है।
जी।
और बल्कि मेरे जितने भी पुलिस सहयोगी हैं, इवन देन जो लोअर सबॉर्डिनेट भी हैं, चाहे हायर सबॉर्डिनेट भी हैं, तो वो भी बहुत ही अच्छे से बात करते हैं और मेरी बात को सुनते हैं।
जी।
और अगर उन वो भी मुझे कोई बात बताते हैं तो मैं भी उनकी बात को अमल करती हूँ और एग्री करती हूँ कि वो मेरे एक अच्छे के लिए बोल रहे हैं।
मतलब आप लोगों के लिए एक लर्निंग टिप ये है कि अगर आपके समाज में कोई भी ऐसी महिलाएं जो आपसे सीनियर हैं, या आप एक महिला हैं और आपके पास साथ कोई ऐसे ऑफिसर्स हैं जो आपसे आ, आपके अंडर काम कर रहे हैं, तो आप एक पारिवारिक माहौल बनाएं, एक अच्छा रिलेशन डेवलप करें, आपस में एक ऐसा भाईचारा बनाएं कि उनको लगे कि हम फैमिलियर और बात समझा रहे हैं तो समझ में आ रही है।
बिल्कुल। हाँ। कोई आपको गलत नीयत से बोलता भी है या गलत नीयत से देखता भी है, आप उस चीज़ को समझ रहे हैं तो उसको आप इस तरह से टैकल करें कि सामने वाले को एहसास हो कि वो गलती कर रहा है और उसे खुद फ़ील हो कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए।
जी।
जी।
नहीं, मैं आपके अवार्ड्स के बारे में पढ़ रहा था तो करीब पंद्रह बीस अवार्ड तो मैंने पढ़े, कई जगह मुझे पता चले कि भाई ये ये पद से आप सम्मानित हैं, इन अवार्ड से आप सम्मानित हैं, पर मैं मुझे ऐसा लगता है कि उससे भी कई गुना ज़्यादा है, क्योंकि हर जगह हर एक चीज़ की इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है।
जी। आ,
तो मैं चाहता हूँ अपने कुछ एक अवार्ड्स के बारे में आप बताएं ताकि वो लेडीज़ भी इंस्पायर हों, वो गर्ल्स भी इंस्पायर हों, वो बॉयज़ भी इंस्पायर हों कि यार एक Lady Singham एक पोस्ट पर रहते हुए इतने सारे काम एक साथ कैसे कर रही हैं और हर जगह उनको एक सम्मान मिल रहा है।
जी।
तो कुछ एक अवार्ड्स के बारे में, रिकॉर्ड्स के बारे में बताएं।
हाँ जी। अ, बल्कि मेरा जो स्टाफ है या मेरे जो साथी हैं वो ये पूछते हैं कि तू क्या खाती है कि आ, कभी थकती नहीं है।
जी। <laughs>
तो आदमी थकता, मैं ये सोचती हूँ कि आ, मन से है, और अगर आपका मन थक गया तो आपका शरीर अपने आप थक गया।
हम्म।
तो जो मैं काम करती हूँ वो जो काम की सराहना होती है, कभी मुझे सम्मान के रूप में मिले और कभी अवार्ड के रूप में।
जी।
मुझे बहुत खुशी हुई जब मेरे कार्यों के लिए मुझे राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला, क्योंकि ये बहुत ही कम लोगों को मिलता है और बिल्कुल ईमानदारी से अपने काम को दिन रात करती रही।
अच्छा।
तो ये जब ये सम्मान सीने पे लगा तो खुशी का एक अलग से पल था। मुझे Delhi Police का सबसे सर्वोत्तम अवार्ड जो है असाधारण कार्य पुरस्कार वो मिल चुका है। मैं रेप और पॉक्सो केसेस की इन्वेस्टिगेशन करती हूँ, तो ज़्यादा से ज़्यादा मुलजिमों को ताउम्र कैद कराने की लंबी सज़ा करवाने के लिए मुझे मेरे पुलिस कमिश्नर श्री राकेश अस्थाना जी ने अभ्या अवार्ड से सम्मानित किया।
जी। अभ्या अवार्ड।
अभया अवार्ड से। और मुझे दिल्ली वुमेन कमीशन ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया मेरे कामों को देखते हुए और जो मैंने नेत्रहीन बच्ची को बचाया था।
ग्रेट।
मुझे आई वुमेन ग्लोबल अवार्ड मिल चुका है। उन बारह महिलाओं को जब चुना गया कि वो अपने अपने फील्ड में काम कर रही हैं तो उन्होंने आ, मुझे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया।
ग्रेट।
और मुझे लुधियाना में जो पंजाब केसरी स्वाभिमान अवार्ड से सम्मानित किया गया तो उस समय मेरे लिए बहुत खुशी के पल थे कि ऐसी हस्तियों को वो अवार्ड मिल चुका है जो मतलब कि देश में बहुत जानी मानी हैं।
ग्रेट।
और जब मुझे पंजाब केसरी वालों ने ये अवार्ड दिया तो मेरे लिए खुशी के वो पल थे। हर अवार्ड मिलने पे एक खुशी होती है।
जी।
आ, मुझे कई मीडिया पर्सन्स ने और कई ऐसी एन जी ओज़ ने सम्मानित किया। जब मैंने दिव्यांग बच्चों में जो मल्टीपल डिसेबल बच्चे होते हैं, जब मैंने उनको ट्रेनिंग दी तो मुझे एयर चीफ मार्शल साहब की मिसेस धनवा साहब मैडम ने भी सम्मानित किया। और ऐसे बहुत से अवार्ड हैं, शिरोमणि अवार्ड है जो ऐसी हस्तियों को मिल चुका है, मदर टेरेसा मैम जी को, लता मंगेशकर मैम जी को और ऐसे सुनील गावस्कर जी को, कपिल देव जी को। तो उन अवार्ड्स के साथ जब मुझे सम्मानित किया भारत शिरोमणि अवार्ड, तो मेरे लिए एक बहुत ही हाँ खुशी की बात है।
बहुत बड़े गर्व की बात है।
ऐसे स्माइल फाउंडेशन है, मैंने उनके लिए अवार्ड मतलब काम किया, उन जो जो जगह जगह जाके जो स्लम एरिया के बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं, तो मैंने भी अपना सहयोग as a self defence training, as a motivational training से कि किसी के हम भविष्य को जगा सकते हैं।
ji. जी।
तो जैसे कहते हैं कि एक आदमी को सांस नहीं आ रही, तो आपने चाहे अपने मुख से उन्हें सांस भरी या उनको प्रेशर करके सांस भरा या किस तरह, तो मैं ये सोचती हूँ कि आपकी कुछ मोटिवेशनल बातें जो होती हैं सामने वाले की ज़िंदगी में ज़िंदा करने के लिए काम आती हैं।
जी।
तो उसके लिए जब भी कहीं मैं जाती हूँ तो मेरे कार्यों के लिए मुझे सम्मान मिला। मुझे जी एस रेड्डी साहब जो हमारे राज्य गृह मंत्री रह चुके हैं, उन्होंने रक्षक अवार्ड से सम्मानित किया। अमित शाह जी से मैं सम्मानित हो चुकी हूँ, राजनाथ सिंह साहब जी से सम्मानित हो चुकी हूँ, जो हमारे गृह मंत्री हैं।
ग्रेट। जी।
और जो हम काम करते हैं, जब हमें सम्मान मिलता है तो फिर हमें ये लगता है कि हमें सेटिस्फेक्शन नहीं, मुझे कुछ और अच्छा काम करना है आ, कि मुझे आगे बढ़ना है।
और मोटिवेशन आ जाता है और ज़्यादा करने का। <laughs> जी।
मेरे ऐसे कई सीनियर ऑफिसर हैं, जैसे मेरे जॉइंट सीपी परमादित्य साहब या और ऑफिसर है या मेरे डीसीपी साहब, जब मुझे आ, संजय कुमार सैन जिनके अंडर मैं अभी काम कर रही हूँ, उन्होंने सम्मानित किया।
जी।
और जो ऐसे सीनियर ऑफिसर रहे और आगे और जगह पोस्टिंग हो गई हैं, उनके उनके द्वारा दिए गए सम्मान से मुझे हमेशा एक नई ऊर्जा भरती है और मुझे फिर अगले दिन ये रात को सोती हूँ कि मुझे कल कुछ और नया करना है उनकी और समानता पाने के लिए।
हम्म हम्म हम्म। वो एक एक आदत पड़ जाती है एक सम्मान लेने की, उस सम्मान को हासिल करने के लिए नया काम करने की।
नया काम करने और नया काम कई बार मुझे लगता है कि मेरे काम में कोई अड़चन आ रही है या मैं कहीं अपने आप को कमज़ोर समझ रही हूँ, तो मैं अपने आप को खुद ही मोटिवेट करती हूँ।
<laughs>
कैसे आ, कभी कुछ गुनगुना कर या कुछ ऐसे गीतों को सुनकर जिससे आपके अंदर एक एनर्जी आए।
जी।
तो जैसे आ, जब कभी मन उदास होता है और मुझे लगता है आज मेरे में शक्ति कम है, तो मैं गीत गुनगुना लेती हूँ। जीवन चलने का नाम, चलते रहो सुबह और शाम।
का नाम
तो इस तरह के जो गीत हैं वो आपके अंदर एक हाँ, टॉनिक का काम करते हैं।
ऊर्जा भरते हैं। जी।
और मुझे नींद कम आती है तो फिर मैं पढ़ाई शुरू कर देती हूँ। यही कारण है कि मैं बहुत सारे सब्जेक्ट्स में एम ए मास्टर्स किया।
<laughs> मास्टर्स किया आप
मैंने मोरारजी देसाई से फाउंडेशन से लेके मैंने वहाँ फाउंडेशन कोर्स किए, आसन एडवांस आसन किए, प्राणायाम किए और इसके अलावा मैंने वहाँ पे वेलनेस और प्रोटोकॉल के भी कोर्सेज़ किए और नेशनल ओपन स्कूल हो जाए या इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी से वहाँ पे मैंने ट्रेनिंग दी।
ओके।
और और तो और मैंने कोई स्टेट भी जहाँ मुझे कभी बुलाते हैं ट्रेनिंग के लिए तो मैं अपनी ड्यूटी के साथ साथ मैं ये काम भी करती हूँ।
जी।
मैंने चंडीगढ़ में जाके जब सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग वहाँ की पुलिस के थ्रू दी तो वहाँ पे मुझे जो गवर्नर साहब थे बी एस बदनौर साहब और माननीय जो हमारी मंत्री हैं किरण खेर मैम ने, पार्लियामेंट मेंबर हैं जो, उन, उन्होंने भी जब सम्मानित किया तो तब ये लगता है कि आपके काम को एक लक्ष्य मिल रहा है।
जी। जी।
और मैं झारखंड में भी जो बच्चे हैं वहाँ पे जाके ट्रेनिंग दी, पूना में जाके ट्रेनिंग दी, या किसी भी फील्ड में जहाँ पे मैं खुद किसी अपने काम से भी जाती हूँ तो इवन देन ड्यूटी के दौरान भी वहाँ होती हूँ और मुझे लगता है कि मैं वहाँ जाके वहाँ के बच्चों को self-defense training दे सकती हूँ या उनके बच्चों को डाइट के बारे में कुछ बता सकती हूँ या शिक्षा के बारे में कुछ बता सकती हूँ, तो मैं उन्हें बताती हूँ।
जी। ग्रेट, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं दीदी आप।
जी।
एक आपने बताया था कि पॉस्को और रेप विक्टिम्स के रेप जब रेप जो जिन्होंने किया उनमें सबसे ज़्यादा सज़ा कराने का जो अवार्ड है वो आपके नाम पर है।
जी।
मेरा एक प्रश्न थोड़ा डिफरेंट है उस बात को लेकर।
जी।
कई बार ऐसा होता है कि कोई एक महिला है, उसने किसी पुरुष के खिलाफ एक रे, रेप का आरोप लगाया है। मैं मानता हूं कि सौ में से निन्यानवे प्रतिशत सही होती होंगी महिलाएं, सही कहती होंगी कि भाई ऐसा हुआ है, पर कभी आपकी इन्वेस्टिगेशन में ऐसा कुछ आया है कि किसी महिला ने किसी पुरुष के खिलाफ रेप का कोई आरोप लगाया है और आपको इन्वेस्टिगेशन में पता लग गया कि नहीं यार इस लड़के के साथ या इस पुरुष के साथ गलत हुआ है, इसको फंसाया गया है, तो उस केस में आपने कैसे उसको टैकल किया, कैसे हैंडल किया और कैसे आपने इन्वेस्टिगेशन के माध्यम से, मतलब क्या आपने ऐसा किया कि सही व्यक्ति को सही न्याय मिले, चाहे पुरुष हो या महिला?
जी, पुलिस का काम ही जो है अपराधों की रोकथाम करना है।
जी।
ऐसा नहीं है कि किसी ने इसीलिए जो एक इन्वेस्टिगेशन, जब कोई केस रजिस्टर्ड होता है या कोई कंप्लेंट आती है तो उसकी एक इन्वेस्टिगेशन होती है, वही एक पार्ट होता है समाज में एक सही मैसेज देने का।
जी।
पुलिस का जो कार्य होता है अपनी इन्वेस्टिगेशन में फेयर लाना, तो एक फेयरनेस तभी पता चलती है जब हम अपने सबूतों को इकट्ठा करते हैं और सबूतों के जरिए हमें पता चलता है कि जिसके ऊपर आरोप लगाया जा रहा है ये आरोप कहीं ना कहीं आ, किसी झांसे में फंसाने का है, तो हम उसके प्रॉपरली सबूत इकट्ठा करते हैं और न्यायालय में उस चीज़ों को हम बताते हैं अपनी इन्वेस्टिगेशन में।
जी। हम्म। जी। जी।
इसीलिए मैंने एक रिकॉर्ड बनाया है कि सही फेयर इन्वेस्टिगेशन करके सही मुलजिमों को सज़ा दिलाने का।
जी।
तो आपकी इन्वेस्टिगेशन में मैं ही नहीं, Delhi Police यही चाहती है कि जो अपराधी है उसी को सज़ा हो, और अगर वो अपराधी नहीं है तो हम कई बार कोशिश भी हमारी यही रहती है कि ऐसे आदमी को अरेस्ट भी ना किया जाए और विदाउट अरेस्ट हम चार्जशीट भी फाइल करते हैं।
जी।
और देखिए, पुलिस का मतलब ये नहीं है कि कोई भी हमारे पास आया और हमने एक बात की बिना इंक्वायरी किए कोई चार्जशीट जमा कर दी।
जी।
पुलिस का काम है समाज में एक लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखना, समाज को एक सही तरीके से सही दिशा में लेकर जाना।
जी।
अगर आप इमेजिन कीजिए कि पुलिस नहीं होती तो कितनी अराजकता होती।
हम्म।
आप एक दिन आंख बंद कर बैठिए कि पुलिस स्टेशन में सब जगह छुट्टी है और आज पुलिस कोई काम नहीं करेगी, फिर आप महसूस कीजिए कि पुलिस की वैल्यू क्या होती है।
बिल्कुल।
पुलिस के ऊपर आरोप लगाना कि पुलिस ने ऐसा कर दिया, पुलिस ने वैसा कर दिया, नहीं। जो कमज़ोर लोग होते हैं वही पुलिस के ऊपर आवाज़ उठाते हैं। जो लोग ये सही समझते हैं कि पुलिस अपना काम सही कर रही है तो वो उसके लिए सहयोग भी करते हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ, जो लड़कियों के साथ सही में अपराध होता है तो वो उसकी सूचना ज़रूर पुलिस में करें, चाहे आप आगे जाके उस केस को न्यायालय में ले जाना चाहें या नहीं ले जाना चाहें, मगर कंप्लेंट जरूर करें।
जी। हम्म।
इससे अपराध का पता चलता है और अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। पुलिस के हेल्पलाइन नंबर, जैसे अब पहले सौ नंबर होता था, अब पूरी इंडिया में 112 नंबर जो है नया नंबर है, उसके बारे में पता होना चाहिए।
जी।
जैसे आपको ये पता है जी, ये जगह जाने के लिए ये ट्रेन की ज़रूरत है, ये जगह जाने के लिए, विदेश में जाने के लिए आपको प्लेन की ज़रूरत है, वैसे आपको पुलिस की भी पूरी पूरी नॉलेज होनी चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
पुलिस अपराध को तो रोकती है, पुलिस और जानकारियों के लिए भी आपको अवेयर करती है।
हाँ, आजकल बहुत सारे कैंप्स लगा के एजुकेशनल प्रोग्राम्स करके।
हाँ बिल्कुल, हम अवेयरनेस के बहुत सारे वर्कशॉप लगाते हैं। हम जैसे सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग देते हैं, वैसे सब साइबर अवेयरनेस की ट्रेनिंग देते हैं।
जी।
वैसे जो लोग धोखाधड़ी से फंस जाते हैं उनको बताते हैं, अवेयर करते हैं, चाहे हम वो पम्फलेट के ज़रिए करें, चाहे एडवर्टाइजमेंट के ज़रिए करें, या आजकल सभी लोगों के हाथ में फ़ोन रहता है,
सेमिनार्स के ज़रिए।
भी होता है, वीडियोज़ के ज़रिए भी होता है।
सेमिनार्स के ज़रिए भी, यूट्यूब के ज़रिए भी, इंस्टाग्राम के ज़रिए भी हम छोटी-छोटी एडवर्टाइजमेंट के, आज आप Delhi Police की किसी भी ऐप को खोलें, आपको कहीं ना कहीं अवेयरनेस और रूल और रेगुलेशंस के बारे में बताती है। जैसे ट्रैफिक रूल तोड़ते हैं लोग तो उनको ये तो होता है कि हमने ट्रैफिक रूल तोड़ दिया है, बट पुलिस उनको ये बताती है जो आपने ट्रैफिक रूल तोड़ा है वो आप ही को नुकसान कर रहा है।
हुँ।
आप विदाउट हेलमेट जाते हो तो कहीं एक्सीडेंट होगा तो आपके सर पे चोट लगेगी, किसी पुलिस वाले के सर पे नहीं लगेगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आपकी ज़िंदगी को बचाने के लिए वो आपको अवेयर करते हैं। अगर आपके पास इंश्योरेंस नहीं है तो अगर आप इंश्योरेंस नहीं कराते, पुलिस आप पे सख्ती करती है कि अपनी गाड़ी के साथ इंश्योरेंस के कागज़ दीजिए, तो कहीं ना कहीं अगर हादसा हो जाता है तो आपके पास इंश्योरेंस होगी तो आप अपने आप को सेव कर सकते हो।
जी।
तो पुलिस आपको बहुत जगह जब अवेयर करती है, जैसे आप अपने घर को अकेला छोड़कर जाते हैं तो किसी हाँ, एक सहयोगी है।
माता-पिता की तरह होता है, माता-पिता जब बच्चे को कुछ चीज़ को लेके डाँटते हैं ना, तो उनको लगता है ये तो मेरे ऊपर प्रेशर बना रहा है।
हाँ, हाँ और
और आजकल एक बड़ा Delhi Police की मैं एक बड़ाई करना चाहता हूँ कि एक बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से वो लोग सबको अवेयर कर रहे हैं।
जी।
एक दिन मैं कहीं घूमने गया हुआ था, तो वहाँ पे they had a spin wheel कि मतलब वो व्हील घुमाओ, तुम्हारे पास एक साइन अपीयर होगा, तुम्हें उसको बताना है कि वो कौन सा है।
जी। हाँ।
और सिर्फ ये नहीं कि वो बताते नहीं कि ये सही है या गलत है, अगर गलत है तो उसकी प्रॉपर अवेयरनेस और एक पैम्पलेट सबको बांटते हैं कि कौन सा रूल होना चाहिए, कौन सा फॉलो करना चाहिए।
अवेयरनेस बिल्कुल। जी, बिल्कुल। और हमें ह जिस तरह से अ, हर चीज़ की जानकारी होती है अ, चाहे वो किसी भी फ़ील्ड में जा रहे हैं, आप एक अ, मोबाइल भी खरीदते हैं तो आप उसकी सारी वो लेते हैं ऐप्स को मतलब इसके अंदर क्या-क्या है, इसका कैमरा कैसा है, ये कैसा है।
जी। हुँ।
वैसे ही पुलिस के अंदर भी अ, अगर आप लोग पुलिस स्टेशन जाने में घबराते हैं, वो नहीं होना चाहिए। आपका कोई आई कार्ड खो जाता है तो हम आपको कहते हैं अगर आप वहाँ नहीं आ सकते, रात को नहीं आ सकते, तो आप ऐसी हमारी Delhi Police का ही ऐप है जिससे आप अपनी कंप्लेंट ऑनलाइन भी कर सकते हैं।
ऑनलाइन भी कर सकते हैं। अमृत, आप कुछ क्वेश्चन पूछना चाहेंगे युवा साथियों की तरफ से?
बिल्कुल, मैं जब सुन रहा था मेरे पास कई सारे क्वेश्चंस और एक टिप भी मैंने आपसे एक ऑब्जर्व करी कि म्यूजिक, जैसे आप कहते हैं कि आप जब कोई मोटिवेशन के लिए अपनी म्यूजिक यूज करते हैं, मैं एक म्यूजिक लवर होने के नाते ये बात मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी कि ऐसे कई टाइम्स होते हैं जब मेरे को मोटिवेशन की जरूरत है तो म्यूजिक को उस टाइम पे यूज कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल कर सकते हैं।
और
और आप मैसेज वाले गाने सुनिए, हम और भी कई गाने सुनते हैं, जो मैसेज वाले गाने होते हैं वो आपके दिल को छूते हैं, आपके दिमाग को झंझोर के रख देते हैं।
हम्म।
होता है ना?
और ये बात मैंने अपनी एक टीचर से भी सुनी है कि जो चीज़ प्लेजर देती है ना वो ज़्यादा लंबे समय तक याद रहती है हमें।
बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल। और एक मेरा एक क्वेश्चन ये था कि टीनेजर ज़्यादातर ऐसा सोचते हैं कि ये जो एक बार गवर्नमेंट जॉब लग जाए उसके बाद उसके में ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता, लेकिन आपको मैं देखा कि इतने आपने अवार्ड्स जीते, उसके लिए इतना आप निरंतर काम करते जा रहे हैं, तो वो चीज़ आप उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि टीनेजर्स के लिए आपका क्या मैसेज होगा?
देखिए टीनेजर्स जो यंग जनरेशन है या न्यू जनरेशन जो आ रही है, क्योंकि मैं 1967 में पैदा हुई और तब का फिर मिडल बीच का ज़माना और नया ज़माना मैंने तीनों देख रही हूँ।
काफ़ी दौर देखे आपने।
काफ़ी दौर देखे और बहुत कुछ अ, सीखने को भी मिला और बहुत कुछ सिखाने को भी मिला। अ, मैंने सिर्फ सेल्फ डिफेंस की ही ट्रेनिंग नहीं दी, जैसे आपने कहा कि अ, आपकी गवर्नमेंट जॉब लग गई तो आप अ, बेफिक्र हो जाओ भाई ठीक है, अब हमने पैंतीस या चालीस साल सिर्फ सरकार का पैसा खाना है। नहीं, हमने अगर वो हमें तनख्वाह दे रहे हैं तो हमने उस तनख्वाह के एवज में ज़्यादा वर्क करके दिखाना है। और अच्छा इंसान वही होता है जो आपके पास चीज़ें हैं वापस समाज में बांटे। जब हम समाज में बांटते हैं तो दूसरों के लिए एक एग्जाम्पल भी होता है और हमारे लिए एक एक्सपीरियंस भी होता है। तो मैंने जैसे जॉब लग गई, मैं ड्रिल इंस्ट्रक्टर बन गई, मैंने लड़कों को सिखाया, फिर मुझे लगा नहीं मैं मेरे अंदर ये नॉलेज है तो मैंने स्कूल और कॉलेज को, बच्चों को, इंस्टीट्यूट्स को, एनजीओज़ को अपने Delhi Police के बिहाफ सिखाया। तभी तक मैं अब तक 10 लाख से ऊपर लोगों को ये सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दे चुकी हूँ।
क्या
और यही नहीं, समाज में जैसे मैंने योगा में एमए किया तो मैंने बच्चों को, बुज़ुर्गों को, सीनियर सिटीजन्स को ये ट्रेनिंग दी। और और तो और जो मैं GB Road में जब चौकी इंचार्ज के टाइम में मैंने सेक्स वर्कर्स को ये सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग के साथ साथ योगा की ट्रेनिंग दी ताकि वो इंटरनल अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर सके।
जी।
मैं स्कूलों में जो बच्चे पढ़ाई पे ध्यान नहीं देते, माँ बाप जो एक रिक्शा चलाता है वो कभी नहीं चाहता कि मेरा बच्चा भी रिक्शा चलाए, तो मैं उन बच्चों को बताती हूँ कि पढ़ाई की वैल्यू क्या होती है।
जी।
जो बच्चे स्कूल टाइम्स के बाद इधर उधर आवारागर्दी करते हैं उनको हम इकट्ठा करके कोशिश करते हैं Delhi Police के बिहाफ हम उन्हें थोड़ी थोड़ी ट्रेनिंग इस तरह से देते रहे, चाहे वो फिज़िकल ट्रेनिंग हो, क्योंकि मैं फ़िज़िकल टीचर रही हूँ, मैं एरोबिक्स की कोरियोग्राफर रही हूँ। छब्बीस जनवरी में मैंने फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया अपने Delhi Police के बिहाफ, तो मैं उनको फिज़िकली फ़िट होने की ट्रेनिंग देती हूँ। फिर उनको मैं गाइड करती हूँ कि आप कौन सी गेम में जा सकते हो और कहाँ पढ़ाई कर सकते हो, लाइब्रेरी की वैल्यूज़ बताई उनको।
जी।
और तो और जो बच्चों को तो हम पढ़ाते ही हैं, मैंने स्कूली और कॉलेज बच्चों के साथ मिलकर अपने Delhi Police में एक पहला ऐसा ई टॉयलेट बनवाया, इको टॉयलेट बनवाया, जिसमें प्लास्टिक की बोतल्स में प्लास्टिक भरकर ईंटें बनाई और उस टॉयलेट को कमला मार्केट पुलिस स्टेशन में इंस्टॉल करवाया।
इंस्टॉल कराया।
तो कितनी खुशी होती है।
ये तो शायद एक न्यूज़पेपर में न्यूज़पेपर में भी मैंने पढ़ा था इसका आर्टिकल कि भाई एक महिला पुलिस ऑफिसर ने एक वेस्ट मटेरियल से एक टॉयलेट बनाकर Delhi Police डिपार्टमेंट के एक पुलिस स्टेशन में इंस्टॉल कराया है।
हाँ जी, हिंदुस्तान टाइम्स में हाँ हाँ, कमला मार्केट में। और इसके लिए मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ अपने डीसीपी श्री संजय कुमार सैन जी की, जिन्होंने हमें हर काम के लिए आगे मोटिवेट किया। और उनका एक एम भी है कि विश्वास प्रो एक हमारा प्रोजेक्ट है कि समाज के बीच में और पुलिस के बीच में एक कोऑर्डिनेशन हो और पुलिस और समाज आपस में एक दूसरे के साथ विश्वास करें।
कोऑर्डिनेशन
तो इसी विश्वास को आगे ले जाने के लिए मैं काम करती हूँ। उनके मार्गदर्शन पे जितना आगे हो सकता है, जो हमें वो गाइड करते हैं, या हमारे भी कई बार कुछ पॉइंट्स होते हैं वो भी उन चीज़ों को लेकर आगे चलते हैं।
जी, आपके बारे में एक आर्टिकल पढ़ रहा था, उस आर्टिकल में ये था कि जैसे क्योंकि आपका कमला नगर जब आपका एरिया रहा तो पास में GB Road का इलाका था, वहाँ पर बहुत सारी महिलाओं को आपने रेस्क्यू किया।
हम्म।
मतलब देखिए वहाँ पर दो तरह की महिलाएं हैं, जो एक अपनी स्वीकृति से वहाँ पर आई हुई है, हालांकि सरकमस्टांसेस ऐसे रहे होंगे कि उनको वहाँ आना पड़ा, लेकिन कुछ ऐसे थे जिनको अवैध तरीके से वहाँ पर ह्यूमन ट्रैफिकिंग के ज़रिए वहाँ पर लाया गया। आपने काफ़ी महिलाओं को रेस्क्यू किया, उन्हें पुनर्वास किया, उनको उनकी लाइफ को सेटल किया। तो उस इंसिडेंट के बारे में बताएं, क्योंकि आज बहुत सारे समाज में ऐसे लोग हैं जो ऐसे लोगों की मदद करना चाहते हैं, पर उनको लगता है मदद हम करेंगे कैसे यार, हमारे ऊपर नाम आ जाएगा, हम ऐसी जगह जाते हैं।
जी बिल्कुल।
तो प्लीज़ उसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
जी बिल्कुल। जी मैं आपको बताती हूँ, मैं 2018 से 2020 तक अपने Delhi Police की महिला जो पहली कमांडो थी स्वाट टीम, उसकी मैं इंचार्ज थी।
अच्छा।
और मुझे बहुत खुशी होती है कि हमारी देश की महिलाएं कहीं भी फील्ड में कहीं भी कमज़ोर नहीं हैं। और जहाँ पे एक पुरुष, जैसे आप कह रहे हो जी, आपने पहला क्वेश्चन भी पूछा कि पुरुष आपके दबाव में आता है कि नहीं, तो जब महिलाएं कंधे से कंधा मिलाकर वही सब अच्छा रिजल्ट दे रही हैं जो एक पुलिस देता है, तो ऐसा मौका मुझे एक तो वहाँ मिला और दूसरा जब मुझे मौका मिला जब मैं 2020 में सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में वापस पोस्टेड होकर आई, तो हमारे डीसीपी श्री संजय कुमार भाटिया साहब जी ने आ, कहा कि तुम हमेशा आ, अच्छे वर्क करती रहती हो, बोल्ड हो, Lady Singham के नाम से हो, self-defense training कराते हो, तो मैं एक कार्यभार आपको सौंप रहा हूँ। तो मैंने उनसे कहा कि सर आप जो भी मुझे कार्य देंगे मैं बिल्कुल उसको दिल लगा के और मेहनत से करूँगी। तो उन्होंने कहा कि कल सुबह आप GB Road की चौकी इंचार्ज रहेंगी।